एक समय की बात है, Happyville के आकर्षक गाँव में चार सबसे अच्छे दोस्त थे, Tommy tiger, Lulu the lion, Benny the bear और Suzy the squirrel. ये चार दोस्त अविभाज्य थे और एक साथ रोमांचक साहसिक यात्रा पर जाना पसंद करते थे। एक धूप भरी सुबह उन्होंने मंत्रमुग्ध वन का पता लगाने का फैसला किया, एक रहस्यमय जगह जिसके बारे में कहा जाता है कि यह आश्चर्य और रहस्यों से भरा हुआ है। backpack, snacks और एक अदम्य जिज्ञासा से लैस होकर वे अपने भव्य साहसिक कार्य पर निकल पड़े। जैसे ही वे जंगल में गहराई तक गए, उनका सामना बात करने वाले पेड़ों, शरारती गिलहरियों और रंग बिरंगी तितलियों से हुआ। Tommy ने अपनी तेज नजरों से एक चमचमाता रास्ता देखा जो किसी छिपे हुए खजाने की ओर जाता हुआ प्रतीत हो रहा था। उन्होंने उत्सुकता से इसका अनुसरण किया। प्रत्येक कदम उत्साह से भरा हुआ था। रास्ता उन्हें एक साफ जगह पर ले गया जहाँ उन्हें एक चमकता हुआ तालाब मिला। इसका बिल्कुल साफ पानी इतना लुभावना था कि वे डुबकी लगाने से खुद को रोक नहीं पाए। वे चमकदार कंकड़ के लिए गोता लगाने का खेल बनाते हुए इधर-उधर छींटाकशी करने लगे। सूजी ने अपने तैराकी कौशल का प्रदर्शन किया और बेनी ने दूसरों को पछाड़ने की कोशिश की। अपनी ताजा तैराकी के बाद वे तालाब के किनारे बैठे और अपने साथ लाए पिकनिक लंच का आनंद लिया। वे हंसे, कहानियाँ साझा कीं और हवा में पत्तों की हल्की सरसराहट सुनी। अपनी ऊर्जा को फिर से भरने के साथ दोस्तों ने अपनी यात्रा जारी रखने का फैसला किया। उन्होंने रंग बिरंगे मशरूमों के निशान का अनुसरण किया जो उन्हें मंत्रमुग्ध कर देने वाले जुगनुओं से भरे घास के मैदान तक ले गया। बेनी ने एक को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन जुगनू नाचता हुआ दूर चला गया और अपने पीछे टिमटिमाती रोशनी का निशान छोड़ गया। जैसे जैसे दिन ढलने लगा, दोस्तों ने घर वापस जाने का फैसला किया। वे मंत्रमुग्ध वन के माध्यम से अपने कदम पीछे ले गए, बात कर रहे पेड़ों और चंचल गिलहरियों को अलविदा कहा। उन्होंने वापस लौटने और एक साथ जादुई जंगल का और अधिक अन्वेषण करने का वादा किया। Happyville में वापस आकर उन्हें एहसास हुआ कि मंत्रमुग्ध वन में उनका दिन हंसी, आश्चर्य और दोस्ती की खुशी से भरा एक अद्भुत साहसिक कार्य था। वे जानते थे कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके साहसिक कार्य उन्हें कहां ले गए, वे मौज मस्ती में हिस्सा लेने के लिए हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। और इसलिए चार दोस्तों, Tommy, Lulu, बेनी और सूजी ने एक साथ दुनिया का पता लगाना जारी रखा, यह जानते हुए कि उनका बंधन किसी भी साहसिक कार्य जितना जादुई था जिसकी वे कल्पना कर सकते थे।